Hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज की इस JOB UPDATE में हम डिस्कस करने वाले हैं UPSSSC यानी कि Uttar Pradesh subordinate service selection commission के बारे में। तो आप पूरी वीडियो के एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको educational qualification, fees, selection process और अप्लाई कैसे करना होगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट JOB UPDATES के लिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिलता रहे। और इसी के साथ में आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर कर देना अपने उन दोस्तों के साथ जो सरकारी नौकरी का सपना देख रहे हो। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि आपको इसका जो नोटिफिकेशन है वो कहाँ से मिलेगा, कैसे आपको अप्लाई करना होगा, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है और उसकी फ़ीस कितनी रहेगी। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने किसी की ब्राउज़र के अंदर आपको ये वाली वेबसाइट ओपन करनी है। यहाँ पर लिखा है रोजगार रिजल्ट डॉट कॉम और ये वेबसाइट देखो नीचे की तरफ यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ पर लिखा है कि W W W dot Rozgar result dot com, last में आपका डॉट कॉम है, आप इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। तो अपने किसी ब्राउज़र के अंदर सबसे पहला इस वेबसाइट को ओपन करोगे और फिर आपको नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल डाउन करते जाना है। जैसे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे आपके पास में यहाँ पर तीन कॉलम देखने को मिलेंगे। पहला यहाँ पर जो कॉलम आता है रिजल्ट के लिए दिया हुआ है, दूसरा कॉलम एडमिट कार्ड के लिए दिया है, तीसरा जो कॉलम जो आपके लिए है टॉप ऑनलाइन फॉर्म के लिए दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो सेकंड नंबर का नोटिफिकेशन है यहाँ पर लिखा है UPSSSC PET online form 2021। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और जैसे आप इस पर क्लिक करते हो आपके पास में एक न्यू पेज या न्यू विंडो खुल के आ रहा था। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ और जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ मेरे पास में एक न्यू विंडो खुल के आ जाता है। तो मेरे पास में देखो ये न्यू विंडो खुल के आ चुका है। तो मुझे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना होगा। तो जैसे मैं इसको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करता हूँ यहाँ पर पूरी डिटेल बताई हुई है। एडवर्टीज़ का जो नंबर है यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ है, यहाँ पर लिखा है कि zero one dash exam slash twenty twenty one, ठीक है। तो यहाँ पर उसका नोटिफिकेशन का नाम दिया हुआ है। अब इसके बारे में बात करते हैं, इसकी जो स्टार्टिंग डेट है कब से हुई है। तो यहाँ पर उन्होंने बताया हुआ है पच्चीस मई से आपका ये फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, जिसकी इन्होंने लास्ट डेट रखी है 21 जून, यानी कि 21 जून इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। अगर बात करें कि आपकी फ़ीस कब तक आप सबमिट कर सकते हो अपनी, तो वो भी इन्होंने 21 जून तक ही रखी हुई है, ठीक है। साथ में अगर किसी का फॉर्म अगर इस बाई चांस गलती हो जाता है तो करेक्शन करने का भी उन्होंने टाइम दिया हुआ है, आप 28 जून तक वहाँ पर अपने उसमें करेक्शन कर पाओगे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर आपकी फ़ीस कितनी लगने वाली है जब आप उसको अप्लाई करोगे। तो यहाँ पर फ़ीस के बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर फीस के बारे में बताया जा रहा है, अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हो तो आपकी फ़ीस एक सौ पचासी रुपये लगने वाली है। अगर आप एससी या फिर एसटी कैंडिडेट हो तो आपकी फ़ीस पचानवे रुपये लगने वाली है। अगर आप एक पीएच यानी कि फिजिकली हैंडीकैप पर्सन हो तो आपकी 25 फीस लगने वाली है, ठीक है। अब बात करते हैं कि आप अपना फीस पेमेंट किस मोड से कर सकते हो। तो यहाँ पर उन्होंने बताया हुआ है फीस पेमेंट के लिए ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू कर सकते हो आप, नेट बैंकिंग के थ्रू, डेबिट कार्ड से या फिर क्रेडिट कार्ड के थ्रू, ठीक है। अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हो करना चाहते हो तो आपको करना क्या होगा, बैंक चलान के थ्रू आप कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर एज लिमिट के बारे में, जो एज का क्राइटेरिया दिया हुआ है। तो उन्होंने जो एज का क्राइटेरिया दिया है एक जुलाई 2021 से आपकी एज कैलकुलेट की जाएगी, जो मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 40 साल के बीच होने वाली है, ठीक है। अगर कोई कैंडिडेट जिसको लगता है उसको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन चाहिए तो उसको करना क्या होगा, जो उनका नोटिफिकेशन या एडवर्टीजमेंट है वहाँ पर वो जाके उसको चेकआउट कर सकता है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर बताया हुआ है कि high school pass from any recognise board, यानी कि हाई स्कूल पास होना चाहिए। दूसरा यहाँ पर लिखा है any other higher qualification also eligible, कहने का मतलब ये है कम से कम टेंथ पास और उसके बाद में चाहे आपने ट्वेल्थ किया हो, ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास में हो, मास्टर डिग्री आपके पास में, पीएचडी आपने किया हो, यानी कि कहने का मतलब कम से कम आपके पास में टेंथ क्लास होना चाहिए, ठीक है। यानी कि यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी एलिजिबल होने वाले हैं। अब हम बात करते हैं कि एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है वो कैसे, आपको कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पर एप्लीकेशन का प्रोसेस बताया हुआ है। सबसे पहले कैंडिडेट को अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। उसके बाद यहाँ पर आपको फोटो और अपना सिग्नेचर अपलोड करना होगा। तीसरा पे आपको बताया जा रहा है कि आपके जो फॉर्म दिया जाएगा उन जितनी भी डिटेल आपसे पूछी जा रही है आपको उनको सबको फिल करना होगा। उसके बाद अपना पेमेंट यानी कि फ़ीस आप यहाँ पर सबमिट करनी होगी। उसके बाद जब आपका फ़ीस पेमेंट क्लियर हो जाएगा तो यहाँ पर आपको प्रिंट आउट निकाल लेना अपने एप्लीकेशन फॉर्म का, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर जो आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट की आपके कौन से रहने वाले अप्लाई करते वक्त, तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो इन्होंने बताया हुआ है कि मोबाइल नंबर आपके पास में होना चाहिए जिस पर आपका एक ओटीपी आएगा और, और रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर बताया जा रहा है कि रजिस्ट्रेशन नंबर इन 11 डिजिट, यानी कि जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आएगा वो 11 डिजिट का होगा, इस बात को आप ध्यान रखना और उसको आपको नोट डाउन कर लेना जब आप उस पर रजिस्ट्रेशन करोगे, ठीक है। दूसरा यहाँ पर लिखा है कि पर्सनल और प्रोफेशनल एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो भी आपके पास में है, जो भी आपने टेंथ पास किया है, ट्वेल्थ किया है, ठीक है, बीटेक किया है, बीएससी किया है, बीए किया है या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में आपने कुछ भी किया है, वो सारी डिटेल आपके पास में होना चाहिए। तो लास्ट यहाँ पर बताया कि आपके पास में पासपोर्ट साइज होना चाहिए, कलर फोटो जो छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है। सैलरी के बारे में डिस्कस करते हैं, जो सैलरी का उन्होंने स्ट्रक्चर बताया हुआ है यहाँ पर, तो सैलरी के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो आपका जो सैलरी बैंड वन के अंदर आपकी बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ यहाँ पर मिलने वाले सैलरी, जिसका ग्रेड पे इन्होंने बताया हुआ है उन्नीस सौ रुपये रहने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट हम बैंड टू के बारे में बात कर रहे हैं, जिसके अंदर सैलरी बैंड टू के अंदर बताई जा रही है तिरानवे सौ लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ यहाँ पर रहने वाली सैलरी आपकी, जिसका ग्रेड पे छियालीस सौ होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर हम बात करते हैं कि आपको उसको अप्लाई कैसे करना होगा, इसका जो एडवर्टीजमेंट है वो कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो आपको क्या करना क्या होगा, नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल डाउन करना है। तो मैं इसको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करूँगा तो यहाँ पर आप देख तो, देख सकते हो कि यहाँ पर लिखा है, देखो ऊपर की तरफ यूजफुल इंपॉर्टेंट लिंक्स। यहाँ पर आपको कुछ लिंक दिए हुए हैं इंपॉर्टेंट, जहाँ पर पहले अंदर बताया जा रहा है कि अगर आपको अप्लाई करना है तो उसके सामने यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर क्लिक here लिखा है, ठीक है। तो अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म के सामने लिखा है क्लिक here. अगर आपने सारी चीज़ें रीड आउट कर ली है पहले से, अगर आपको सारी चीज़ें पता लगे कि यहाँ पर आपको क्या क्या चीज़ें मांगी हुई है, तो आप क्या कर पाओगे, क्लिक here पर क्लिक करो, उसके बाद यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर अभी तक आपने कोई चीज़ चेकआउट नहीं करी है तो आपने क्या करना है, यहाँ पर लिखा है डाउनलोड एडवर्टीजमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पहले जिसका नोटिफिकेशन है या फिर एडवर्टीजमेंट जो दिया हुआ है वो यहाँ पर आपको जाकर डाउनलोड करना होगा, ठीक है।
अगर बात करें यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट को, तो यहाँ पर आपकी देखो ऑफिशियल वेबसाइट दी हुई है, उसके सामने यहाँ पर लिखा है क्लिक here, ठीक है। तो सीधा हम क्या करेंगे, उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उन पर यहाँ पर पहुँचेंगे। तो सबसे पहले मैं क्लिक करना होगा मुझे, उसके सामने ऑफिशियल वेबसाइट के सामने लिखा है क्लिक here, तो यहाँ पर मैं क्लिक here पर क्लिक करूँगा और इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो मेरे पास में खुल के आ जाएगी। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ और जैसे मैं उस पर क्लिक करता हूँ उनकी मेरी ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आ जाती है कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये देखो मेरे पास में इनकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो खुल के आ चुकी है। यहाँ पर लिखा है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं Uttar Pradesh subordinate services selection commission, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आप देख पा रहे होगे, यहाँ पर देखो लिखा है एक तरफ रिक्रूटमेंट स्लैश एग्जामिनेशन, ठीक है। तो किस बारे में होने वाला है यहाँ पर, प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट, जिसको हम पीईटी बोल रहे हैं, पैट। तो एडवर्टीजमेंट का जो डेट भी दिया है यहाँ पर zero one dash exam slash twenty twenty one, उसके बाद में लिखा है twenty five zero five twenty twenty one, ये आपकी डेट दी हुई है। रजिस्ट्रेशन की डेट आप इन्होंने बता दी है कि कब से स्टार्ट हुए, 25 मई से स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट आपकी 21 जून रहने वाली है। फीस भी आप कब तक जमा कर पाओगे, 21 जून तक, ठीक है। थोड़ा हम राइट की तरफ इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर इन्होंने लिखा है देखो फॉर्म के बारे में, आप जो कब तक इसको सबमिट कर कर सकते हो, तो यहाँ पर उन्होंने बता दिया कि 21 जून तक आप यहाँ पर इसको सबमिट कर पाओगे। अगर आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, क्लिक व्यू एडवर्टीजमेंट पर क्लिक करोगे तो उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर आपके पास में डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। वैसे मैंने उसको ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है तो यहाँ पर उसको मैं डाउनलोड नहीं करूँगा। हम बात करते हैं अगर आप उसको अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने के लिए देखो यहाँ पर लिखा है अप्लाई, तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे और जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे आपके पास में एक न्यू पेज खुल के आ रहा है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है या एडवर्टीजमेंट है हम उसको एक बार रीड आउट कर लेते हैं कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हमारी इंपॉर्टेंट है दी हुई है, ठीक है। तो गाइज हमने इसका जो ऑफिशियल एडवर्टीजमेंट है वो हमने डाउनलोड कर लिया है। तो यहाँ पर देखो बताया जा रहा है रिक्रूटमेंट कहाँ से आई है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, जो कि लखनऊ के अंदर है, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने एडवर्टीज या विज्ञापन संख्या बताई हुई है जीरो वन परीक्षा स्लैश ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। इसका जो एग्जाम का नाम है पैट होने वाला है, प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट है, ठीक है। इनको हिंदी में बोलते हैं प्रारंभिक अर्हता परीक्षा, ठीक है। यहाँ पर हमने लास्ट डेट और उसकी स्टार्टिंग डेट के बारे में ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया। तो हम क्या करेंगे, नीचे तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर हम देखने वाले हैं अगर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर दी हुई है तो उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हम बात करते हैं पॉइंट नंबर एट के बारे में। यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम, कहने का मतलब है कि परीक्षा का आपका शेड्यूल क्या रहने वाला है और आपका सिलेबस क्या रहेगा। तो इन्होंने यहाँ पर लिख के बताया कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा हेतु पाठ्यक्रम को सर्वसाधन साधारण के सूच, सूचनार्थ के आयोग की वेबसाइट दिनांक 20 फरवरी 2021 को अपलोड किया जा चुका है, यानी कि उसको अपलोड कर दिया है ऑलरेडी। अभ्यर्थियों के सूचनार्थ इस विज्ञापन के अंत में पूर्ण संकलन किया जा रहा है, यानी कि दोबारा से उनको संकलन कर दिया, अपलोड कर दिया। तो वहाँ पर आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। तो वैसे हमको नीचे की तरफ भी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर हम बात करते हैं परीक्षा तिथि के बारे में, यानी कि आपकी एग्जाम डेट कब होने वाले होने वाले हो। तो यहाँ पर उन्होंने बताया जा रहा है कि स्टूडेंट को या फिर जो भी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं उनको ये बताया जा रहा है, अभी कोई भी पर्टिकुलर डेट नहीं दी हुई है, बट उनको ये बताया जा रहा है कि जो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है आप उसको रेगुलरली विजिट करते रहिए, ठीक है।
वैसे तो अभी होगा नहीं क्योंकि अभी इसका जो जो फॉर्म आए वो अभी से स्टार्ट हो चुके हैं। साथ में इन्होंने बताया जा रहा है कि स्कोर स्कोर आपको कैसे आइडेंटिफाई करेगा वो और कब तक वो वैलिड रहेगा। तो इन्होंने बताया जा रहा है जो आपका पेट का एग्जाम होगा उसका जो स्कोर कार्ड आपका बन के आएगा वो एक साल तक के लिए आपका वैलिड रहेगा, ठीक है, जो कि वेबसाइट की जो ऑफिशियल जिनको इनकी वेबसाइट है वहाँ पर वो अपलोड रहेगा, एक साल तक वैलिड रहेगा। अब बात करते हैं कि आपको इसको आवेदन कैसे करना होगा, यानी कि अप्लाई आपको कैसे करना होगा। तो अप्लाई करने के लिए सिर्फ आपके पास में एक ही मोड है, सिर्फ ऑनलाइन मोड। ऑफलाइन कोई भी आपके पास में एप्लीकेशन यहाँ पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। अगर आप ऑफलाइन भी करते हो तो आपका रिजेक्ट माना जाएगा, ठीक है। अब आपको ध्यान भी रखना है कि जब आप अपना फॉर्म फिल करोगे तो आपके पास में यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट, कुछ यानी कि कुछ चीज़ें ऐसी जो आपके पास में होना कंपलसरी है, तो उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है कि कैंडिडेट का एक रजिस्ट्रेशन होगा, दूसरा यहाँ पर फोटो और उसके सिग्नेचर, फॉर्म के जो यहाँ पर कुछ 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 फील्ड हो गए, यानी कि डिटेल आपसे पूछ जाएगी, उनको आपको फिल करना होगा। फीस के बारे में फॉर्म का आपको प्रिंट आउट भी लेना है, ठीक है। आपको अप्लाई करते वक्त कौन सी वेबसाइट ओपन करनी है तो इनकी वेबसाइट पर इन्होंने बताई हुई है। यहाँ पर लिखा है कि U P triple S C dot gov dot in पर जाके ऑल नोटिफिकेशन यहाँ पर का ऑप्शन दिया है, या एडवर्टीजमेंट डिटेल के अंदर जाकर आप उसको यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं भाग दो के अंदर इन्होंने लिखा है कि फ़ोटो सिग्नेचर के लिए। तो इन्होंने फ़ोटो के लिए बताया हुआ है, अगर आप जो भी फ़ोटो अपलोड अपलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर उन्होंने देखो एक चीज़ बताई हुई है कि आपका जो फ़ोटो होगा आपको छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। साथ में जो उसका एक्सटेंशन इन्होंने बताया हुआ है डॉट जे पी जी या फिर डॉट जे पी ई जी या फिर डॉट जे पी जी होना चाहिए, ठीक है, जिसका कम से कम साइज पाँच के बी के अंदर और जो अधिकतम साइज हो सकता है आपका तीस के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। साथ में इन्होंने बताया कि आपका जो बैकग्राउंड रहने वाला है वो आप या तो आपका वो क्या होगा वाइट कलर का हो या फिर हल्के ग्रे कलर में हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिग्नेचर के बारे में। सिग्नेचर आपको यहाँ पर जो अपलोड करना होगा इन्होंने बताया हुआ है 1.5 सेंटीमीटर लंबा होना चाहिए और 3.5 सेंटीमीटर चौड़ा, ठीक है। हिंदी या अंग्रेजी में आप साइन अपने कर सकते हो, बट इन्होंने बताया हुआ है कि अंग्रेजी की जो लैंग्वेज है, भाषा है, कैपिटल लेटर में आपके जो सिग्नेचर हो गए वो अमान्य हो गए, यानी कि वो स्वीकार नहीं किए जाएंगे, ठीक है। आगे हम बात करते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल के बारे में। यहाँ पर पॉइंट नंबर पाँच के अंदर बताया जा रहा है, जब आप सारी चीज़ों को यहाँ पर फुलफिल कर लेते हो, जब आप अपना फीस भी कटा देते हो, यानी कि सबमिट कर देते हो, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आप जो एप्लीकेशन फिल कर रहे हो तो यहाँ पर आपको उसका एक प्रिंट आउट भी लेना जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया जा रहा है कि अभ्यर्थियों को यह, यह सलाह दी जाती है कि वे अपने आवेदन पत्र अंतिम रूप से सबमिट करने के उपरांत उस एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट या एप्लीकेशन सेगमेंट में नो your status के अंतर्गत print detailed application form button पर क्लिक कर अवश्य प्राप्त कर ले, ठीक है। अभ्यर्थियों को अभिलेखों की समीक्षा या परीक्षण के समय इस फॉर्म की एक प्रति प्रस्तुत करना होगा, यानी कि जब आपके एग्जाम हो गए तो वहाँ पर उसकी ज़रूरत हो सकती है, ठीक है। तो आपको ये निश्चित कर लेना कि आपने उसका प्रिंट आउट ले लिया है या नहीं लिया है।
अब बात करते हैं यहाँ पर संशोधन के बारे में। तो इन्होंने संशोधन के बारे में बताया हुआ है, अगर किसी का फॉर्म फिल करते वक्त किसी में कुछ थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है तो यहाँ पर उन्होंने भी डेट दी हुई है। अगर कोई इसको अपडेट या करेक्शन करना चाहता है, संशोधन करना चा, चाहता है, तो उसके अंदर इन्होंने डेट बताई हुई है कि 28 जून तक आप उसको यहाँ पर अपना क्या कर सकते हो, संशोधन कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर संशोधन नहीं कर पाओगे। अब हम बात करते हैं इसके सिलेबस के बारे में। तो यहाँ पर जो सिलेबस बताया हुआ है कुछ इस तरीके दिया हुआ है। यहाँ पर आपकी जो प्रश्नों की संख्या रहेगी सौ रहने वाली है, जिसके लिए आपको सिर्फ दो घंटे का टाइम दिया जाएगा। और यहाँ पर सब्जेक्ट के अंदर पहला जो सब्जेक्ट दिया जा रहा है, इन्होंने बताया हुआ है कि इंडियन हिस्ट्री, यानी कि जिसको हम बोलते हैं भारतीय इतिहास, जो कि पाँच नंबर का आएगा। इसके अंदर ये टॉपिक आपके यहाँ पर दिए हुए हैं, आप देख सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर न्यू जो यहाँ पर सिलेबस दिया हुआ है आपका, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ पर लिखा है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, जिसको हम बोलते हैं इंडियन नेशनल मूवमेंट, तो ये भी आपका पाँच नंबर का आने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं भूगोल यानी कि जियोग्राफी के बारे में, ये भी आपका पाँच नंबर का आएगा। उसके बाद हम देखते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था, जिसको हम बोलते हैं इंडियन इकोनॉमी, ठीक है, ये उसके टॉपिक दिए हुए हैं यहाँ पर, ये भी आपका पाँच नंबर का आने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर भारतीय संविधान एवं लोक प्रशासन, यानी कि Indian constitution and public administration, ये भी आपका पाँच नंबर का आने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सामान्य विज्ञान। सामान्य विज्ञान के अंदर आपके यहाँ पर तीन चीज़ें आने वाली है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ठीक है, जिसको हम जीएस बोलते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट लिखा है आपका प्रारंभिक अंकगणित, जिसको हम एलिमेंट्री अर्थमेटिक बोलते हैं, और उसका सिलेबस इस तरीके से दिया हुआ है, ये भी आपका पाँच नंबर का आने वाला है। सामान्य हिंदी के बारे में बात करें, जिसको हम जनरल हिंदी बोलते हैं, ये भी आपकी पाँच नंबर की आने वाली है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर तर्क एवं तर्क शक्ति, लॉजिक एंड रीजनिंग के बारे में, ये भी आपकी पाँच नंबर की आने वाली है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सामयिकी की, यानी कि करंट अफेयर, ये भी आपका दस नंबर के आने वाला है, ठीक है, यानी कि करंट अफेयर आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये आपका टेन मार्क्स का आने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सामान्य जागरूकता यानी कि जनरल अवेयरनेस, ये भी आपका दस नंबर का आने वाला है, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपठित हिंदी गद्यांश का विवेचन एवं विश्लेषण। दो गद्यांश आपके पास में आने वाले हैं और हर हर जो हर एक का यहाँ पर जो नंबर रहने वाला पाँच नंबर का रहने वाला है। तो टोटल आपका जो यहाँ पर अपठित हिंदी गद्यांश का जो नंबर होने वाले हैं वो आपके यहाँ पर दस रहेंगे, तो ये भी लिए आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर तालिका की व्याख्या एवं विश्लेषण यहाँ पर दिया हुआ है दस नंबर का, तो यहाँ पर आप इस चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पर अभी आपके यहाँ पर दो तालिका आएगी और प्रत्येक का आपका पाँच नंबर रहेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर फोर्टीन नंबर के अंदर दिया हुआ है ग्राफ की व्याख्या एवं विश्लेषण। ये यहाँ पर आपके पास में दो ग्राफ आएंगे और प्रत्येक का पाँच अंक होने वाले हैं, तो टोटल दस आपके नंबर हो जाते हैं। तो ये आप चीज़ों को ध्यान रखना कि आपके लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको सिर्फ वही चीज़ें पढ़नी जो यहाँ पर आपके सिलेबस में दी हुई है। नेक्स्ट यहाँ पर देखो कुछ कंडीशन लिखी हुई है, तो कंडीशन के बारे में डिस्कस करते हैं। इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है कि क्रमांक एक से नौ में अंकित शैक्षणिक विषयों में संबंधित प्रश्नों की कठिनाई का स्तर और यानी कि डिफिकल्टी जो लेवल है राष्ट्रीय शैक्षणिक एवं अनुसंधान यानी कि एनसीईआरटी पर बेस्ड होने वाला है आपका, ठीक है। यानी कहने मतलब ये जितनी भी आपकी पोस्ट दी है एक से लेकर नौ तक के अंदर जो भी आपका सिलेबस है एनसीईआरटी बेस्ड रहेगा, ठीक है। जो कि आपका कितना रहने वाला है एमसीक्यू यानी कि बहुविकल्प इसके अंदर क्वेश्चन आएंगे और यहाँ पर आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होने वाली है, जिसके लिए आपकी वन बाई फोर यानी कि अगर आप चार सही करते हो, ठीक है, तो आपको यहाँ पर चार नंबर दिए जाएंगे। अगर आपने चार गलत कर दिए तो आपका एक नंबर यहाँ पर डिडक्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है एक नंबर के लिए आपको एक नंबर दिया जाएगा, अगर आपने चार गलती कर दे दिए तो आप यहाँ पर आपका एक नंबर कट जाएगा, ठीक है। यहाँ पर वन बाई फोर की यहाँ पे आपकी कटौती की जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंट दी हुई है, बाकी तो उसके अंदर कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं दी हुई है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। मिलते हैं फिर किसी नई JOB UPDATE के साथ में, तब तक के लिए फिलहाल इतने ही। Good bye and take care, thank you guys.